Jai Hind, नमस्कार। सैनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। स्पर्श में जिन जिन का माइग्रेशन हो चुका है उनके लिए स्पर्श ने एक सुविधा जो कि अब तक प्रोवाइड नहीं की गई थी उसको प्रोवाइड कर दिया गया है। साथियों, भारतीय सेना में नौकरी करने के बाद सेकंड कैरियर के तौर पर यदि प्राइवेट सेक्टर यूनिट या स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट में दोबारा से उस पेंशनर्स की नौकरी यानी जॉब लग जाता है तो उसको अपने एम्प्लॉयर से एक सर्टिफिकेट पीसीडीए को भेजना होता है। अब तक ये सर्टिफिकेट बाई पोस्ट भेजा जा रहा था, लेकिन स्पर्श के आने के बाद ये सर्टिफिकेट अब स्पर्श के थ्रू अपडेट करना है। तो इसे बोलते हैं साथियों री Re-employment Certificate. Group A के अफसर्स को री एम्प्लॉयमेंट के बाद जो डीआर होता है, डियरनेस रिलीफ होता है, वो नहीं मिलता है। और ग्रुप ए के अलावा बी, सी, डी जितने भी पोस्ट है central government, state government, private sector units की, उनमें री एम्प्लॉयमेंट के बाद में दोनों जगह से डीआर मिलता रहता है। यानी एक पेंशन के साथ मिलने वाला डीआर और दूसरा री एम्प्लॉयर द्वारा मिलने वाला डीआर। इसके लिए ज़रूरी है कि री एम्प्लॉयमेंट होते ही अपने री एम्प्लॉयर से एक सर्टिफिकेट लेके अब स्पर्श में अपडेट करना है। तो उसका तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि आप जैसे ही स्पर्श में सबसे पहले लॉगिन करोगे तो आपके सामने फिल्टर के अंदर माई प्रोफाइल का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। आप जब माई प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करोगे तो उसके नीचे एक ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए साथियों, एम्प्लॉयमेंट ऑब्लिक री एम्प्लॉयमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको सामने आपकी पूरी पर्सनल डिटेल दिखाई देगी और उसके नीचे आपको जो कंसेंट है री एम्प्लॉयमेंट का, जिसमें लिखा हुआ है एम्प्लॉयड ऑब्लिक री एम्प्लॉयड, नीचे लिखा हुआ है during PDV you have declared that you are not re employed, do you want to change the status of employment. SPARSH में माइग्रेशन के बाद आपने पेंशन डाटा वेरिफिकेशन किया होगा या फिर आगे आने वाले समय में जिनका माइग्रेशन होगा वो अपना पेंशन डाटा वेरिफिकेशन करेंगे। पेंशन डाटा वेरिफिकेशन करने के समय यदि कोई एक्स सर्विसमैन री एम्प्लॉयड ऑलरेडी हो चुका है तो वहाँ पे यस टिक कर देता है, और उस समय यदि री एम्प्लॉयमेंट नहीं हो चुका है तो उनके लिए अब ये ऑप्शन अवेलेबल है, इसमें यस पे क्लिक करना है।
तो यस पे क्लिक करने के बाद में एड एम्प्लॉयमेंट नीचे एक ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। एड एम्प्लॉयमेंट पे क्लिक करते ही सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन आपके पास में आएगा ऑर्गेनाइजेशन टाइप। इसके अंदर government company, government department, state government department, corporation, उसके बाद autonomous body oblique PSU, cooperative society जो central government, state government, UT और लोकल बॉडी की हो सकती है, जो भी एप्लीकेबल है उसको यहाँ पे टिक कर दें। और जिस ऑफिस में आप री एम्प्लॉय हुए हैं उसका नाम ऑफिस नेम में लिखें और डेट ऑफ री एम्प्लॉयमेंट को फ्रॉम डेट में लिखें, टू डेट में खाली छोड़ दें यदि आप अभी भी कंटिन्यू वहाँ पे जॉब कर रहे हैं। यदि आपने छोड़ दिया है तो आपको टू डेट भी डेट डालनी पड़ेगी। Next pay scale in re employment position, यानी री एम्प्लॉयमेंट के दौरान आपकी जो पे स्केल है जैसे कि 5200 से 20800 आपको यहाँ पे मेंशन करनी है। और अगला वाला जो कॉलम है वो है आपकी फिक्स्ड पे, री एम्प्लॉयमेंट के समय आपकी जो बेसिक पे है उसको यहाँ पे एंटर करते हुए आपको एक री एम्प्लॉयर का सर्टिफिकेट जिसका फॉर्मेट मैं आगे आपको बताऊंगा वो अपने री एम्प्लॉयर से साइन करवा के यहाँ पे पीडीएफ फॉर्म में अटैच करना है। और उसकी मैक्सिमम साइज है वो टेन एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसको आप यहाँ पे चूज फाइल में जाके और जहाँ पे भी आपका लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल में वो सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पे अटैच कर दें। नीचे इन दोनों ऑप्शन को आप ध्यानपूर्वक टिक करें। पहला ऑप्शन है pay has been fixed at the minimum of pay scale, यानी आपको पे प्रोटेक्शन का लाभ नहीं दिया गया है और जो मिनिमम पे स्केल है वहीं से आपकी सैलरी वहाँ पे स्टार्ट हुई है। तो पहला वाला ऑप्शन को आप टिक करें। और pay has not been fixed at the minimum of pay scale, यानी आपको पे प्रोटेक्शन का लाभ दिया गया है और आपकी जो बेसिक पे है, जो डिफेंस में लास्ट बेसिक पे थी उसी से स्टार्ट की गई है, तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन को टिक करना है। ये करने के बाद आपको ऐड पे क्लिक कर देना है। अब मैं आपको वो फॉर्म दिखाता हूँ जो री एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है, जो आपको री एम्प्लॉयर से साइन करवाना है, उसको हम यहाँ पे समझ लेते हैं। Certificate to be submitted by re employed pensioners for payment of dearness relief on pension, क्योंकि पेंशन के ऊपर भी आपको डियरनेस रिलीफ मिलता है और जो री एम्प्लॉयमेंट के बाद आपकी जो बेसिक पे यानी सैलरी होती है उसके ऊपर भी डियरनेस रिलीफ मिलता है। दो डीए का अधिकार ग्रुप ए के अफसर्स को छोड़कर सभी को है। उसके लिए यानी दोनों डीआर आपको मिलते रहें उसके लिए ये सर्टिफिकेट अपलोड करना जरूरी है। इसमें लिखा हुआ है कि the reemployed pensioner retired from a civil और military post in the central government and was holding a post not included in classified as group A और a post below the rank of commissioned officer in the armed forces.
आप समझ गए होंगे कि ये ग्रुप ए अफसर्स का नहीं है, उसके बारे में पूछा जा रहा है, या है तो उसको आपने जो भी सूटेबल है उसको स्ट्राइक आउट कर देना है। The entire amount of pension sanctioned by the central government was ignored in fixation of the pay on re-employment, that is no part of pension was taken into account in such fixation of pay in the pay scale of the post in which the central government oblique retired oblique retiree officer was re-employed oblique absorbed. और फाइनली इसमें कहा गया है कि the pay of the re-employed oblique absorbee was fixed at the minimum of pay scale of the post in which he has had been initially re-employed after his retirement from the central government. यानी जो मिनिमम पे स्केल है उसी में आपको सैलरी री एम्प्लॉयर द्वारा दी जा रही है। और फाइनली यहाँ पे आपको री एम्प्लॉयमेंट यानी date of joining in state government या सेंट्रल गवर्नमेंट या पीएसयू में जो भी डेट है, डेट ऑफ री एम्प्लॉयमेंट, वो आपको यहाँ पे डालनी है और अपने री एम्प्लॉयर डिपार्टमेंट से यहाँ पे साइन करवाना है। ये सर्टिफिकेट आपको स्पर्श में अपलोड कर देना है। उसको अपलोड आपको मैंने पहले बता दिया है कि सर्टिफिकेट ऑफ री एम्प्लॉयर अटैचमेंट यहाँ पे आप चूज फाइल करके उसको अटैच कर दें। अटैच करने के बाद में ऐड पे क्लिक कर दें और आगे जो इसका सबमिट का ऑप्शन आएगा वो फॉर्मेलिटी आप कंप्लीट करते हुए अपना री Re-employment Certificate स्पर्श के साथ में जमा कर पाएंगे। तो साथियों ये थी छोटी सी जानकारी। और जिन जिन का re employment state government, central government, PSU या ऑटोनॉमस बॉडी में हो चुका है उनको ये सर्टिफिकेट अपलोड करना बहुत ही ज़रूरी है। अभी तक ये ऑप्शन नहीं था, इसके ऊपर बार बार पीसीडीए से और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से कहा जा रहा था और फाइनली उन्होंने इस ऑप्शन को स्पर्श में अपडेट कर दिया है। तो इसका लाभ सभी उठाएं और अपने डॉक्यूमेंटेशन को सही रखें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।